तो जिसका भी Backlog है बिल्कुल भी ये लेक्चर ना देखे, सिर्फ दो तीन लेक्चर का Backlog है तो बिल्कुल देख सकते हो। ये जो चैप्टर्स है ना बहुत हाईली कनेक्टेड है भाई, बहुत हाईली कनेक्टेड है। इसमें पूरा कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम आएगा, जो मोमेंटम हम पहले पढ़ चुके हों। इसमें पोटेंशियल एनर्जी आएगा, इसमें कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी का यूज होगा, जो वर्क एनर्जी पावर में हम पढ़ चुके हैं। तो आपको एक दो लेक्चर समझ में आ जाएगा, लेकिन उसके बाद आपको क्या होगी, बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। पहली बात तो ये, बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। तो अगर दो तीन लेक्चर का Backlog है तो यहां से शुरू कर सकते हो, पैरेलल दो तीन लेक्चर पूरा कर लो। पूरा वर्क एनर्जी पावर का Backlog है तो बिल्कुल ये लेक्चर मत देखो, बिल्कुल मत देखो, बिल्कुल भी ये लेक्चर मत देखो अगर पूरा वर्क एनर्जी पावर का Backlog है तो। पता है तुम्हारा पूरा जीवन Backlog में निकल जाएगा और फ्रस्ट्रेट रहोगे। फटाफट लेक्चर देख के खत्म करो, हजार बार बोल दिया है, क्रैश कोर्स के लेक्चर है, उससे देखो, उसमें पूरा कंटेंट है। एक बार बोल रहा हूं तो भरे से भरोसा तो कर ले। और कब तक भागेगा अपने काम चोरी से, कब तक भागेगा? पच्चीस लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं, जिसमें से मुश्किल से चालीस हजार बच्चे सेलेक्ट होते हैं। उस चालीस हजार बच्चे जब सेलेक्ट होते हैं तो चार साल की पढ़ाई करते हैं, इतनी मोटी मोटी किताब, और एक साल का, एक साल का इंटर्नशिप होता है सर। उसके बाद पांच साल के बाद पीजी का पेपर होता है, उसमें से कुछ बहुत ही मतलब बीस तीस परसेंट लोगों को ही, अ, पीजी में सेलेक्ट हो पाते हैं, तो पीजी की पढ़ाई होती है। उसके बाद रेसिडेंट डॉक्टर बनते हैं। तब मैंने सुना है कि छत्तीस छत्तीस घंटे का वर्किंग आवर होता है और उसमें भी बॉन्ड होता है, क्या आप छोड़ के नहीं जा सकते, छोड़ के जाएंगे तो आपको कुछ दस लाख बीस लाख रुपए देना पड़ेगा। मतलब एक बार घुस गए तो वापस नहीं आ सकते, ऐसा वनवास ऐसा होता है। और जब आप छत्तीस छत्तीस घंटे की नौकरी करेंगे, तीन साल वहां पे पढ़ाई करेंगे तो आठ साल आपके हो गए। आठ साल बाद तब जाके आपको कहीं स्पेशलाइजेशन की वो डिग्री मिलेगी। एग्जैक्टली तो मुझे इतना नहीं पता है। फिर उसके बाद आपको वो भी होता है कि कहीं किसी गांव में जाके काम करना पड़ेगा, उसका भी एक बॉन्ड होता है। तो या फिर स्टार्टिंग में कुछ छोटी मोटी कहीं प्रैक्टिस करोगे तो लगभग लगभग बारहवीं के पढ़ाई के बाद दस साल का वनवास है, दस साल का वनवास है। और तुम्हें अभी ये दो चार महीने नहीं झेले जा रहे यार, तू कैसे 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 झेलेगा ये दस साल का वनवास? दस साल बारह साल का ये वनवास होता है। तो नहीं है तुम्हारी औकात, तुम फॉर्मेलिटी के लिए तैयारी कर रहे हो बेटा, है ना, ये फॉर्मेलिटी के लिए तैयारी कर रहे हो तुम।